क्या आपने कभी अच्छाई और बुराई के बीच सनातन संघर्ष के बारे में सोचा है? मानव समझ के क्षेत्र से परे यह संघार माहौलाना के रोशन स्वर्गीय शहर और अभिसस की छायामयी गहराई में रूप लेता है। लुमिनारा में बुद्धिमान सुपर्ण सेराफियल द्वारा नेतृत्व किए जाने वाले स्वर्णिम मुट्ठियों और क्रिस्टलीय उद्यानों के बीच फिरते हैं। वे शुद्ध प्रकाश की जीवंत हस्तियां हैं, ब्रह्मांडीय संतुलन के रखवाले और सार्वभौमिक सामंजस्य के संरक्षक। उनके पंख भोर के रंगों में चमकते हैं और उनकी आंखें युगों के ज्ञान से चमकती हैं। उलटे अभ्यास के काले परिदृश्य में कपटी दानव लॉर्ड बेलियल के नेतृत्व में दानव घूमते हैं। ये प्रलय की संदिग्ध परियां, जिनके पंख संध्या के रंग से सने हुए हैं, रोक, मनमुटाव और सृजन के ताने बाने को खोलने की उन्मुख होते हैं।
किड्स, धन्यवाद इसके लिए।
युगों से ये खगोलीय तत्व सह अस्तित्व में रहे हैं, प्रत्येक को दूसरे के क्षेत्र का सम्मान करते हुए। हालांकि एक भविष्यवाणी के अनुसार ब्रह्मांडीय संरेखण की चर्चाएं दोनों लुमिनारा और अबिसस तक पहुंची और प्रत्येक पक्ष ने अपने पक्ष में तराजू को झुकाने का अवसर देखा। जैसे ही ब्रह्मांडीय शक्तियां नजदीक आईं, सेराफियल ने नजदीक आने वाले संघर्ष की अनुभूति की। शांति की आशा में उसने सेलेस्टिया, एक दूत स्वर्गदूत को बेलियाल दुष्ट दानव स्वामी के साथ समझौते के लिए भेजा। फिर भी अबिसस का अंधकार बहुत प्रबल था और वार्ता विनाश में ढल गई। बेलियाल की ठंडी हंसी की गूंज उभर रही थी अवनीचल सभागृहों में। स्वर्गीय संघर्ष अपरिहार्य था। स्वर्गों ने कांपा जब पहली सूक्ष्म तलवार ने आगी नरकीय तलवार से मुलाकात की। एक ब्रह्मांडीय युद्ध की शुरुआत को चिन्हित करते हैं जो अस्तित्व के वास्तविक ताने बाने को हिला देगा। लुमिनारा के दूतों ने अपने प्रकाशमय पंखों के साथ अबिसस के राक्षसों से टकराया। उनके सांझ धुंधले पंख खगोलीय आदान प्रदान को काट दिए। उत्तेजना के बीच दो आंकड़े खलबली से निकले, एलिसिया एक विद्रोही स्वर्गदूत और शैडोबेन एक मोहभंग दानव। उन्होंने अर्थहीन संघर्ष का प्रश्न उठाया। उन्होंने एक ऐसी वास्तविकता का कल्पना की जहां प्रकाश और अंधकार सहजीवित हो सकते हैं। एकजुट होकर उन्होंने खगोलीय और असुरी बलों के क्रोध का सामना किया, अपने सजातियों के बीच के गैप को पुलबद्ध करने का प्रयास करते हुए। अंतिम सामने से सामना में संगठन की चरम सीमा तक पहुंचने के साथ एलिसिया और शैडोबेन ने एक भूली बिसरी भविष्यवाणी को अनावरण किया। भविष्यवाणी ब्रह्मांड में गूंजी, उनके निरंतर संघर्ष के भयानक परिणामों की एक ठंडी याद। ये बताता था कि अगर संतुलन बहाल नहीं किया गया तो स्वर्गों को फाड़ दिया जाएगा और शून्य रचना को निगल जाएगा। इस प्रकटीकरण के सामने सीराफिल और बेलियाल के कठोर हृदय भी चिंता से भर गए। दांव पर लगी चीजें उनकी प्राचीन द्वेष से कहीं अधिक थीं।
तारा फील्ड से अनुमति, बेलियाल या सत्य से।
इसे कहा गया था, स्वर्गीय और पाताली बल अपने अस्तित्व के पहले समय में साथ साथ काम करते थे। दिव्य और नरकीय सहमति के एक क्षण में उन्होंने ब्रह्मांडीय ऊर्जाओं को मुहर लगाई, उनके संयुक्त प्रयासों से राज्यों में संतुलन को पुनर्स्थापित किया। एलिसिया और शैडोबेन एक नई युग के दूत बन गए, स्वर्गीय और नरकीय के बीच एकता को बढ़ावा देते हुए। उनकी कहानी एक उम्मीद का प्रतीक थी, अराजकता के बीच एकता की शक्ति का एक प्रमाण। और इस प्रकार उस खगोलीय संघर्ष ने, जो कभी ब्रह्मांड को उलझने की धमकी दे रहा था, परिवर्तन के लिए एक कैटलिस्ट बना। यह स्वर्गीय सागा प्रकाश और अंधकार, दूतों और राक्षसों की कहानी, संघर्ष और समाधान, अराजकता और सामंजस्य की कहानी को बुन चुका है। यह हमें यह दिखाता है कि किस प्रकार निष्ठुर विरोधी भी सामान्य भूमि पा सकते हैं और इस साझा समझ में सह अस्तित्व का एक नया युग उत्पन्न हुआ। एलिसिया और शैडोबेन एक एंजल और एक डेमन पुल बनाए जा सकते हैं। उन्होंने यह समझा कि उनका निरंतर संघर्ष अग्रिम मार्ग नहीं, बल्कि पारस्परिक विनाश का पथ है। खगोलीय संघर्ष ने हमें अनियंत्रित महत्वाकांक्षा की विनाशकारी शक्ति और संतुलन की महत्वता की याद दिलाई। जब अनियंत्रित ब्रह्मांडीय ऊर्जाएं दोनों राज्यों की भाग्य रेखा को पुनः आकार देने की धमकी देती हैं, लेकिन बुद्धि और सहयोग के साथ दूतों और दानवों ने इन ऊर्जाओं को मुहर लगाई, जिसकी उनके ब्रह्मांड को बहुत जरूरत थी, संतुलन को फिर से स्थापित किया। अंत में स्वर्गीय संघर्ष एक आशा का प्रतीक बन गया, एकता और सामंजस्य की शक्ति का साक्षी। स्वर्गदूत और दानव पहले कठोर प्रतिद्वंद्वी ने सह अस्तित्व सीखा, एक युग की शुरुआत करते हुए जहां प्रकाश और अंधकार के मध्य सामंजस्य ने स्वर्गीय टेपेस्ट्री को पहले कभी न देखे गए रंगों से रंगा।